शेक्षादे की बुस्तर गुलिस्तां दुसरा ज्याय सात्वी कहानी नविनत मुद्वे जूज खैस्तन राप के दारुद परदय पिंदार दरवेश गरत चस्मे खुदा विनी वो बकस्द नविनी हैच कस आजेज तर अजखैश यानि मुर्गाद में अंकार के वसिबूत होकर अपने किसीवा दुसरों के दुख दर्द को बिलकुल नहीं देखते दुसरों के गुनों को भी नहीं जान पाते यदि उनमें इशुर को देखने की शक्ति होती तो अपने को ही सबसे अधिक नीचा समझते मुझे याद है कि मैं बाईलय वस्ता में बड़ा धार्मिक था उन दिनों में रात ही में उड़ता था और अपने पूजा और व्रत आदे भी ठीक ठीक समय पर क्या करता था एक रात को में कुरान की पुस्तक को च्छाती से लगाय हो समस्त रात अपने पीता के सामने बेठा रहा मैंने रात पर जरा आग भी न मुंदी परन्तु आस पास के सब लोग सो गए थे मैंने अपने पिता से कहा ये लोग मुर्दे की तरह ऐसे सो गए हैं कि इन में से एक भी मनश्य इबादत के लिए सिर नहीं उठा था आखों पर अंकार का परदा पड़ा रहता है इसलिए वे अपने सिवा दुसरों को कुछ नहीं समझते यदि उनके नेत्रों में परमेश्वर को देखने की शक्ती होती तो वे किसी को अपने अपेक्षा सकते ही न देखते इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती हैं कि जो सच्चे साधू है जो अbिमान रही थे वे दुसरों में दोश नहीं डूंगते किन्तू जो अभिमानी है उसकी दुसरों के दोश दुन्ने में ही रहती है अभिमान मनुशी अपने समान जगत में सबसे बड़ा, सबसे गुणवान और दोसी नहीं समझता है किन्तु सच्चा मात्मा वही है जिसे जरा भी अभिमान नहीं है जिसमें अभिमान है उसमें सब दोश है अभिमान त्यागे बिना मनिश इश्वर तक कभी नहीं पहुंसकता किसी में कहा है हे तजसूस सर्त या मिलने को क्या मिलता नहीं है कुदी इंसान में जब तक खुदा मिलता नहीं अर्था जब तक इंसान में घमड है अब इमान है वो इस वर को कभी प्राप्त नहीं कर सकता